हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI KI PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। आपके बहुत सारे एग्जाम अब निकट भविष्य में देखने को मिलने वाले हैं, जिसमें से VDO का एग्जाम आपका 26 और 27 जून को होने वाला है। परंतु आपका तो एग्ज़ाम अभी हुआ है और आप उस एग्ज़ाम को लेकर बहुत चिंता में हैं। लगातार आपके कमेंट्स आ रहे हैं। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि जब से एग्ज़ाम हुआ है उसके बाद से आपने कोई विशेष रूप से वीडियो नहीं बनाई है। तो आ, बोल रहे थे कट ऑफ के बारे में वीडियो बनाओ, फिजिकल के बारे में वीडियो बनाओ। तो फिजिकल के बारे में तो वीडियो पहले ही बना चुका हूँ। आपका फॉरेस्ट गार्ड का जब मैंने फिजिकल के लिए वीडियो बनाया था, पर्टिकुलर एक फॉरेस्ट गार्ड जो बंदा है उसी को बुलाया था। उस बंदे ने पूरा का पूरा आपको बताया था। फिजिकल की जानकारी आप उसमें जाकर देख सकते हैं। परंतु यदि आप कह रहे हैं कि फिजिकल के बारे में सूचना है और कट ऑफ के बारे में चर्चा है, ये आपने नहीं की, तो सर ये आपकी कहीं ना कहीं गलत बात है और आपको अलग से कहना पड़ेगा कि ऐसे ऐसे भी कमेंट आए। परंतु मैं आपको एक बात बता देता हूँ, RAM JI KI PATHSHALA अपने आप में एक ऑथेंटिक चैनल है और हम इसकी ऑथेंटिसिटी और बेहतर अब बनाना चाहते हैं, जिससे आप शत प्रतिशत अब इस पर विश्वास कर सकें। आ, जरा सी भी चूक हमारे द्वारा आपकी सेवा में ना हो, इसके प्रयास में हम लोग अब लगे हुए हैं। आप सबको पता है कि एग्ज़ाम हुआ था, एग्ज़ाम मॉडरेट स्तर का था, बच्चों ने बहुत अच्छा अच्छा अटेम्प्ट किया था, सत्तर प्लस, अस्सी, अस्सी प्लस तक बच्चों ने अटेम्प्ट किया था और नब्बे नब्बे तक बच्चे अटेम्प्ट करके आए थे। RAM JI KI PATHSHALA से भी बच्चों ने कोर्स लिया था, उनको भी बहुत लाभ हुआ था उसमें। आ, मैंने वो वीडियो डाल रखी है। ये कोई अहंकार का विषय नहीं है, कोई बात नहीं है कि वो है। लगभग पैंसठ से सत्तर प्रश्न डायरेक्टली RAM JI KI PATHSHALA के पीडीएफ से आए हैं, आप उसका प्रूफ जाकर देख सकते हैं। इतनी गंभीरता से RAM JI KI PATHSHALA तैयारी करवाता है। तो ऐसे में जब सारा एग्जाम हो गया और अब परसों ही आपकी आंसर की भी जारी कर दी गई है और 15 मई आपकी आपत्ति मतलब दाखिल करने की, अगर किसी प्रश्न में आपको आपत्ति है तो आप अपनी आपत्ति को दाखिल कर सकते हैं, जाकर के बता सकते हैं, दे सकते हैं कि मेरे को इसमें आपत्ति है, आप इसमें संशोधन करो, फिर फाइनल आंसर की आएगी। अब ऐसे में हमारे तीन सवाल बहुत ज़्यादा उठते हैं कि चलो फाइनल आंसर की भी आ गई है। कुछ बच्चे ऐसे थे जो अपना स्कोर 75 या 80 के आसपास तक ले जा रहे थे, उनका स्कोर अब घट करके 70 के नीचे आ गया है या 70 आ गया है, किसी का पैंसठ, किसी का सड़सठ, किसी का अड़सठ, किसी का 70, किसी का बहत्तर, 80 प्लस तो कोई बिरला ही है, है ना, 80 प्लस तो कोई बिरला ही है, ज़्यादा बच्चे उसमें देखने के लिए नहीं मिल रहे हैं। तो ऐसे में आपके द्वारा लगातार ये बात आ रही थी कि सर कट ऑफ पे वीडियो बनाओ आप, है ना, और इसके बारे में हमको बताओ। तो गंभीरता इस बात की आप यहां से देख सकते हैं, कट ऑफ पे मैंने वीडियो नहीं बनाई है।
ठीक है। और निकट भविष्य में मैं कट ऑफ पे वीडियो बनाने में ज़्यादा विश्वास भी नहीं रखता हूं, क्योंकि ये यूपी है, यहाँ पे क्या खेल हो जाते हैं कुछ नहीं पता लगता है। हम लोगों ने यूपीएसआई में लगभग एक लाख दस हजार बच्चों के डेटा को उठा करके, है ना, एक लाख दस हजार बच्चों के डेटा को उठा करके पूर्ण विश्लेषण करके, उससे पहले हमने दो तीन कट ऑफ बताई थी, वो हमारी 90%, 95% तक एक्यूरेट निकली थी, जो जेल वार्डर फायरमैन की थी। और उसके बाद यूपीएसआई में जो हमने मतलब कट ऑफ बताई थी वो 110 के आसपास कट ऑफ बताई थी, बट वो जस्ट 10 नंबर ज़्यादा लगी, है ना। तो वहां पे पता नहीं क्या कमी रही, मतलब कुछ भी हुआ, मतलब क्या खेल हुआ, आप सबको आपको पता ही है उसके बारे में। तो तब से मतलब कट ऑफ बताने से थोड़ा मन कटने लगा है, ये बात इंपॉर्टेंट है। तो चलो उसकी बात छोड़ दी जाए। यहाँ पर यहाँ पर बात है आपके एग्जाम की कि आपकी कट ऑफ कितनी लग सकती है। तो कट ऑफ बताने के लिए सबसे पहले बंधुवर डेटा की जरूरत पड़ती है, एक अच्छा खासा डेटा होना जरूरी है। और मेरे पास अगर आप डेटा की बात करो कि मेरे पास कितने बच्चों का डेटा है, तो दोस्तों जीरो बच्चों का डेटा मेरे पास है, मेरे पास कोई डेटा नहीं है। अब आप कहोगे अब आप कहोगे कि डेटा जो है वो आप पोल क्रिएट करके भी तो इकट्ठा कर सकते हो कर सकते हो। तो पोल क्रिएट करके जो डेटा इकट्ठा किया जाता है, उस मेरे पिछले अनुभव है जो मैंने यूपीएसआई में भी आपको बताया, उसमें आयोग की तो गलती जो है, है ही है, वो बच्चों की भी गलती है। बच्चे सही सही डेटा नहीं देता, बच्चा हमेशा फर्जी डेटा देता है, कुछ ही बच्चा होता है जो सही डेटा देता है। तो इसके आधार पर किसी प्रकार की कट ऑफ को प्रेडिक्ट करना ये मतलब नहीं है, इसीलिए मैं अब तक कट ऑफ की कोई वीडियो नहीं बना रहा था। ये बात आप स्पष्ट रूप से जान लीजिए। और एक बात आप समझ लीजिए, मेरे कट ऑफ के वीडियो बनाने ना बनाने से आपके सिलेक्शन होने ना होने का कोई अंतर नहीं है। आपको केवल एक मानसिक संतुष्टि चाहिए कि यदि देखो, अगर मैं बोल दूंगा कि कट ऑफ यहां पे, अगर मैं बोल दूंगा, ठीक है, मैं बोल रहा हूं, मैं ये बता रहा हूं, मान बता रहा हूं, मैं नंबर लिखता ही नहीं, मैं लिख देता हूं कि भाई तुम्हारी एक्स नंबर पे कट ऑफ लगेगी, मैं बता रहा हूं तुम्हारी एक्स नंबर पे कट ऑफ लगेगी। तो जिन बच्चों के नंबर एक्स होंगे या एक्स से ज्यादा होंगे उनके लिए तो मैं इस दुनिया का सबसे मीठा लड्डू आदमी हो जाऊंगा, सबसे प्यारा आदमी हो जाऊंगा, मीठा तो नहीं <laughs> लड्डू प्यारा, ठीक है, सबसे प्यारा हो जाऊंगा, है ना, जिन जिनके इससे ज्यादा नंबर होंगे। और जो व्यक्ति इस कट ऑफ से आ, मतलब बाहर हो रहे होंगे उनके लिए मैं इस आ, कोचिंग जगत का अमरीश पुरी बन जाऊंगा, इतनी गालियां भर के देंगे। तो भाई मेरे अंदर सहन शक्ति नहीं है बिना फालतू गाली सुनने का। और एक बात होता है, कट ऑफ जो होती है वो हमेशा एक्सपेक्टेड होती है, ठीक है, वो अनुमानित होती है, बताने वाला भी तो अनुमान नहीं लगाता है कि भाई इतना हो सकता है, वो गलत सही हो जाए फिर बाद में भी गालियां देते हैं लोग। तो ये सब चीजें हैं। तो मेन बात यह है कि कोई डेटा नहीं है और कोई भी इस तरह की बात नहीं कही जा सकती। बट दो पॉइंट हैं जिनके ऊपर मैं आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूं। मैं डायरेक्टली कट ऑफ तो नहीं बता रहा हूं, बट मैं आपको एक मोटा मोटा आइडिया दे सकता हूं कि ऐसा हो सकता है, जो सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है। क्योंकि जो कुछ बच्चों ने डेटा मेरे पास भेजा है, जो मेरे पास पढ़े हुए बच्चे हैं, उन्होंने बताया कि उनका स्कोर 70 है, किसी का 72 है, कोई 65 पे है, कोई 68 पे है। इस तरह से मेरे पास डेटा बच्चों ने भेजा है और ज्यादातर जो बच्चे का डेटा है वो लगभग यहीं पे 70 के अराउंड आके आसपास आसपास घूम रहा है। 70 के आसपास, 60 से 70 के बीच में बच्चे का डेटा है। बट ये 60 से 70 कट ऑफ की बात नहीं कर रहा हूं, ना ही कोई बात कर रहा हूं, बात कर रहा हूं कि दौड़ के लिए किन को बुलाएगा। आप सबको पता है कि परीक्षा में 19,000 के आसपास बच्चे थे और मुझे लगता है कि मुझे सही सही डेटा याद नहीं है कि कितने हजार बच्चों ने पेपर दिया है, पर करीब करीब मुझे लगता है 10-12 हजार बच्चों ने पेपर दिया है, है ना, या 9,000 ऐसा कुछ कम ब-, कम बच्चों ने पेपर दिया है, है ना, मुझे सही डेटा नहीं पता है। तो कम बच्चों ने पेपर दिया है। दूसरी बात है, आगे इसको 25 किलोमीटर की पैदल चाल करवानी है, तो अभी अगर आप दौड़ के लिए देखें, अगर आप दौड़ के लिए देखें तो दौड़ के लिए बहुत हाई कट ऑफ नहीं लगने वाली है। इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए कि अगर दौड़ के लिए बच्चों को बुलाएगा तो मेरे हिसाब से 65 नंबर के आसपास, है ना, 65 नंबर के आसपास आपके लिए एक गुड न्यूज आ सकती है दौड़ के लिए। और दौड़ के बाद तो फिर डिसाइड होगा कि मतलब क्या होगा, तो कट ऑफ उसी हिसाब से फिर अनुपात में ऊपर नीचे हो सकती है। अब एक बात है, फिजिकल कब तक ये करवा सकता है, तो फिजिकल के बारे में मैं आपको एक बात बता दूं, जिस गति से van daroga का काम चल रहा है, आ, क्योंकि आ, वन विभाग की लगातार डिमांड है, उनकी नीड है कि हमको जल्दी से जल्दी अपने अधिकारी चाहिए, जल्दी जल्दी हमको अपने ये जो van daroga हैं ये चाहिए, हमको आवश्यकता है, हमारे पास व्यक्ति नहीं है। तो बहुत द्रुत गति से आपका ये काम आगे बढ़ रहा है। आपने देखा कि डेट आई, डेट आने के बाद एग्जाम हो गया, एग्जाम होने के बाद आपकी आंसर की आ गई बहुत जल्दी, अब आपकी फाइनल आंसर की आ जाएगी और बहुत जल्दी आपका रिजल्ट ये घोषित कर देंगे। और रिजल्ट घोषित करके बहुत जल्दी आपका फिजिकल भी करवा सकते हैं। देखो, है तो यूपी ट्रिपल एस सी डालने को 2 महीने में करा दे, ना कराए तो 2 साल ना कराए, ये तो उनका, ये तो भगवान जाने इनके बारे में, बट जानकारी जल्दी ही आपको देंगे इसके बारे में। परंतु आप यदि ठीक ठाक अपनी स्थिति मान रहे हैं एग्जाम में, तो आपको अपनी फिजिकल की तैयारी कर लेना चाहिए। जहां तक मुझे उम्मीद है आपकी गर्मी में दौड़ करवाएगा, ठीक है, आपका संभवतः आपकी जुलाई अगस्त के आसपास दौड़ हो सकती है, जुलाई के आसपास आपकी दौड़ हो सकती है। और जुलाई में उमस बहुत ज्यादा होती है। जो फॉरेस्ट गार्ड आया था लड़का, उसने बोला था कि मेरी फॉरेस्ट गार्ड की दौड़ जुलाई में ही हुई थी, लखनऊ में स्मृति उपवन जगह है, तो कहता लगभग 400 लड़के दौड़े थे जिसमें 7 लड़के पास हुए थे। तो आप जो कॉन्फिडेंट हैं कि भाई हाँ मैं अगले चरण में तो जा रहा हूं, दौड़ वाले चरण में जा रहा हूं और जून जुलाई में आपकी दौड़ है, तो ये आपके लिए बेनिफिशियल हो गया है, क्योंकि इसमें से बहुत सारे बच्चे क्विट कर जाएंगे, बहुत सारे बच्चे इसमें रह जाएंगे। तो आपको क्या काम करना है, अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी है। ये बात आपको गंभीरता से ध्यान रखनी है। फिजिकल की तैयारी कैसे करनी है, एक और वीडियो कभी बना के जल्दी ही 2-4 दिन में आपको सूचित कर देंगे। इस तरह से आप सम, सम, अपने समय को संभालिए, अपने आप को संभालिए। बाकी वीडियो की भी तैयारी करते रहिए। सुबह 9 बजे, है ना, सुबह 9 बजे आपकी जीएस की कामयाबी सीरीज चल रही है, बहुत जबरदस्त जीएस की सीरीज चल रही है, डेली लाइव होती है सोमवार से शनिवार।
ठीक है, नौ बजे आपकी डेली क्लास होगी, हो रही है, और शाम को छह बजे, छह पीएम पे आपकी हिंदी क्लास हो रही है। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन पच्चीस पच्चीस है, परंतु फैक्ट आपके पचास पचास तैयार होंगे और निश्चित रूप से आपको उसमें लाभ होगा। साथ में यदि आप पेड कोर्स भी लेना चाहते हैं, जैसा van daroga में कमाल हुआ ऐसा वीडियो में भी कमाल होगा। जीएस का, हिंदी का और हिंदी साहित्य के तीनों के अलग अलग कोर्स हैं, आप तीनों भी ले सकते हैं, आप अलग अलग भी ले सकते हैं, आपका सर्वविध मंगल होगा, ये मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं। और उसका जो प्राइस है, जीएस वाले का मात्र दो सौ निन्यानवे है और हिंदी का दो सौ है हिंदी व्याकरण का, और सौ रुपये आपका हिंदी साहित्य का प्राइस है। उनकी क्लासेस आज से चालू हो गई हैं, आप RAM JI KI PATHSHALA ऐप करके उनका डेमो भी आज देख पाएंगे और उस क्लास को कंटिन्यू कर पाएंगे। तो इसी अच्छी बात के साथ आपके स्वर्णिम भविष्य की मंगल कामना करते हुए मैं आपके उपस-, समक्ष उपस्थित था राम भारद्वाज। आप देख रहे हैं RAM JI KI PATHSHALA। जय हिंद, जय भारत।